आइए इस लेक्चर में हम देखते हैं कि किस प्रकार एक प्रोसेसर पेरिफेरल डिवाइसेस जैसे कि कीबोर्ड, प्रिंटर, मैग्नेटिक डिस्क और मैग्नेटिक टेप से कम्युनिकेट करता है इंटरफेस के थ्रू। इस डायग्राम को अगर आप देखें, यहाँ पे आपको इनपुट आउटपुट बसेस दिख रही हैं। तो तीन तरह की बसेस होती हैं, एक डेटा बस, दूसरी एड्रेस बस, तीसरी control bus. Address bus address transmit करती है, डेटा बस के थ्रू डेटा ट्रांसमिट होता है और कंट्रोल बस के थ्रू कंट्रोल सिग्नल्स को ट्रांसमिट किया जाता है। जितने भी पेरिफेरल डिवाइसेस यहाँ पे से जुड़े हुए हैं, हर किसी का अपना इंडिविजुअल इंटरफेस जुड़ा हुआ है, जो इस इनपुट आउटपुट बस और इस पेरिफेरल डिवाइस के बीच में जुड़ा हुआ है। प्रोसेसर से जो भी कंट्रोल या फिर एड्रेस सिग्नल आते हैं, उसे ये इंटरफेस यूनिट डिकोड करता है। जैसा कि हम पिछले लेक्चर में जान चुके हैं कि ये जो प्रोसेसर है और ये जो पेरिफेरल डिवाइसेस हैं, ये अलग-अलग टेक्नोलॉजी में वर्क करते हैं और ये अलग-अलग तरह के सिग्नल्स में काम करते हैं। तो इंटरफेस यूनिट का काम क्या रहता है, इन दोनों के बीच के जो कंट्रोल या डेटा फ्लो है उसको सिंक्रोनाइज करना तथा प्रोसेसर जो सिग्नल भेज रहा है कीबोर्ड या कोई और पेरिफेरल डिवाइस को, उसे उस डिवाइस के लिए इंटरप्रेट करना। वो पेरिफेरल डिवाइस और प्रोसेसर के बीच में जो डेटा फ्लो होता है उसे सिंक्रोनाइज भी करता है और सुपरवाइज भी करता है। यहाँ पे आप इनपुट आउटपुट बस देख रहे हैं, ये सभी पेरिफेरल डिवाइस के जो इंटरफेस यूनिट है उसके साथ कनेक्टेड है। जिस भी पेरिफेरल डिवाइस के साथ प्रोसेसर को कम्युनिकेट करना है, उसका एड्रेस प्रोसेसर एड्रेस लाइन में ट्रांसमिट कर देता है। हर इंटरफेस यूनिट के साथ एक एड्रेस डिकोडर जुड़ा होता है जो कि कंटिन्यूअसली इस एड्रेस बस को मॉनिटर करता है। क्योंकि ये इंटरफेस लगातार इस एड्रेस बस को मॉनिटर कर रहा है, जैसे ही ये देखता है कि इस एड्रेस लाइन में उसका एड्रेस है, तो वो बस लाइन और उस डिवाइस के बीच के पाथ को एक्टिवेट कर देता है। फिर से समझते हैं, प्रोसेसर को जिस भी पेरिफेरल डिवाइस से कम्युनिकेट करना होता है, उसका एड्रेस वो एड्रेस लाइन में डाल देता है। हर डिवाइस का में एक एड्रेस डिकोडर होता है जो लगातार इस एड्रेस लाइन को मॉनिटर करता है। जैसे भी, जैसे ही किसी पेरिफेरल डिवाइस को पता चलता है कि इस एड्रेस लाइन में उसका एड्रेस है तो उस पर्टिकुलर पेरिफेरल डिवाइस का इंटरफेस यूनिट ये इनपुट आउटपुट बसेस और उस डिवाइस के बीच का जो पाथ है उसे एक्टिवेट कर देता है। और बाकी जो इंटरफेस यूनिट है, उनका ये पाथ एक्टिवेट नहीं होता। जिस समय प्रोसेसर किसी स्पेसिफिक पेरिफेरल डिवाइस के साथ कम्युनिकेट करना चाहता है तो सबसे पहले वो उसका एड्रेस एड्रेस लाइन में डालता है। उसी समय कंट्रोल लाइन में, कंट्रोल बस में वो फंक्शनल कोड भी ट्रांसमिट कर देता है साथ साथ ही, जिस समय वो एड्रेस ट्रांसमिट कर रहा होता है। और उस स्पेसिफिक इनपुट आउटपुट डिवाइस का इंटरफेस रिस्पॉन्ड करता है उस फ़ंक्शन कोड को जो कि कंट्रोल लाइन में है और उसको एग्जीक्यूट करने के लिए प्रोसीड करता है। यानी अगर हम सीधे शब्दों में कहें तो एड्रेस इंफॉर्मेशन के साथ साथ कंट्रोल इंफॉर्मेशन भी ट्रांसमिट सीपीयू उसी समय एक साथ ही कर देता है। इन फ़ंक्शन कोड्स को हम इनपुट आउटपुट कमांड भी कहते हैं। चार तरह के कमांड ये इंटरफेस रिसीव कर सकते हैं, जिसे हम कंट्रोल, स्टेटस, डेटा आउटपुट और डेटा इनपुट कमांड कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कंट्रोल कमांड की। कंट्रोल कमांड पेरिफेरल डिवाइस को एक्टिवेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ये बताता है उस स्पेसिफिक पेरिफेरल डिवाइस को कि क्या काम करना है। दूसरा कमांड है status command. Status command interface और पेरिफेरल डिवाइसेस की कंडीशन को चेक करने के काम आता है। अगर हम उदाहरण के माध्यम से इसको समझें तो प्रिंटर का एग्जांपल ले सकते हैं। प्रिंट कमांड देने से पहले कंप्यूटर चेक करता है कि प्रिंटर का स्टेटस क्या है, उसमें पेपर, उसकी ट्रे, पेपर ट्रे में पेपर है कि नहीं है। तो ये सब, अगर पेपर ट्रे में ट्रे नहीं है तो एक एरर कमांड आ जाता है। तो एक तरह से वो स्टेटस कमांड से उस प्रिंटर के स्टेटस को चेक कर रहा है। प्रोसेसर जो भी डेटा किसी स्पेसिफिक पेरिफेरल डिवाइस को भेजता है तो वो डेटा आउटपुट कमांड के माध्यम से इंटरफेस जो डेटा बस में डेटा है उसे इंटरफेस रजिस्टर में एक्सेप्ट करता है। डेटा को ट्रांसमिट करने से पहले वो स्पेसिफिक इंटरफेस या पेरिफेरल डिवाइस के स्टेटस को चेक करता है और जब स्टेटस ओके होता है तो प्रोसेसर डेटा ट्रांसमिट करना शुरू करता है। इस प्रकार अगला कमांड है data input command. Data input command किसी स्पेसिफिक पेरिफेरल डिवाइस द्वारा जो डेटा प्रोसेसर के लिए भेजा जाता है उसको रिसीव करने के लिए इस्तेमाल होता है।
जब भी किसी स्पेसिफिक डिवाइस को, पेरिफेरल डिवाइस को, प्रोसेसर को कोई डेटा ट्रांसमिट करना है तो पहले वो इंटरफेस को भेजता है। इंटरफेस रजिस्टर में वो डेटा रिसीव होता है। फिर प्रोसेसर स्टेटस कमांड की मदद से इस इंटरफेस यूनिट का स्टेटस चेक करता है कि क्या वो डेटा यहाँ ट्रांसमिट, फुली ट्रांसमिट हो चुका है और वो प्रोसेसर को ट्रांसमिट करने के लिए तैयार है। अगर स्टेटस ओके आता है तो फिर ये इंटरफेस रजिस्टर के थ्रू प्रोसेसर के बफर रजिस्टर में ट्रांसमिट हो जाता है। तो इस लेक्चर में हमने देखा कि किस प्रकार एक प्रोसेसर इनपुट आउटपुट बसेस की मदद से किसी पेरिफेरल डिवाइस के साथ कम्युनिकेट करता है और इंटरफेस यूनिट का क्या रोल होता है। धन्यवाद।